आचार्य पिप्पलाद जब अपने तीसरे शिष्य को कहते हैं कि तुम प्रश्न पूछो, जो भी तुम्हें प्रश्न पूछना है उसके लिए तुम स्वतंत्र हो। तो तीसरा शिष्य प्रश्न पूछता है कि महाराज, ये प्राण कैसे जन्म लेता है? उसके बाद शरीर में अपने को किस तरह से बांटता है और किस के कारण से ये बाहर निकलता है शरीर से? तो आचार्य पिप्पलाद उत्तर देते हुए कहते हैं कि आत्मा के कारण प्राण जन्म लेता है, अपने को जब वो बांटता है तो मन के माध्यम से बांटता है। मन के माध्यम से दस अलग अलग भागों में बांट करके और शरीर में अलग अलग काम करता है। और निकलता कैसे है? तो हमारे शरीर में जो नाड़ियाँ हैं, उन नाड़ियों की संख्या भी जो बताई है, वो एक स्पष्ट गणना वहाँ पर की है, जिसके लिए उपनिषद का श्लोक कहता है कि सबसे पहले आप नाड़ियों के सौ विभाग कर दीजिए, फिर सौ विभाग करने के बाद में उसकी और हज़ार से गुणा कीजिए, हज़ार के बाद फिर सौ से गुणा कीजिए, जो संख्या आएगी बस इतनी ही शरीर में नाड़ियाँ हैं। इन नाड़ियों में से एक नाड़ी ऐसी है जो ऊपर की ओर जाती है, जिसे हम सुषुम्ना नाड़ी कहते हैं। उस सुषुम्ना नाड़ी के माध्यम से प्राण शरीर से बाहर निकलते हैं। और किस तरह से ये बढ़ते हैं तो उसकी भी बड़ी सुंदर गणना की कि जिस तरह से एक सम्राट, एक राजा अधिकृत लोगों को अलग अलग स्थानों पर नियुक्त करता है कि तुम इस गाँव को संभालोगे, तुम इस गाँव को संभालोगे, इसी प्रकार से जो प्राण है वो बाकी प्राणों को नियुक्त करता है। यानी दस भाग हो गए, दस भाग हुए मन के माध्यम से, प्राण, अपान, व्यान, उदान, समान, नाग, कूर्म, कृकल, देवदत्त, धनंजय, मन के माध्यम से ये दस भाग हुए। इन दस में से सबसे मुख्य जो है वो है प्राण। उन वो प्राण जो सबसे मुख्य मुखिया है इन दस के दस का, वो सबको अपने अपने काम पर लगाता है। जैसे जो सांसद चुने गए उन्हीं सांसदों में से राजा बनना है, यानी कि प्रधानमंत्री बनना है, और वो प्रधानमंत्री फिर अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करता है। प्रधानमंत्री भी तो एक मंत्री ही है ना, उस मंत्री का कोई विशेष पद नहीं है। दरअसल उस मंत्री को बस प्रधानमंत्री कहा जाता है। प्रधान अर्थात उन मंत्रियों में से सबसे विशेष मंत्री, सबसे बड़ा मंत्री, और वो सबसे बड़ा मंत्री अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करता है। इसलिए सबसे मुख्य प्राण बाकी प्राणों की नियुक्ति करता है। कैसे नियुक्ति करता है?
सबसे पहले हमारे शरीर के जो निष्कासन मार्ग हैं, निष्कासन मार्ग अर्थात जहाँ से हमारे शरीर का जो वेस्ट कचरा होता है वो बाहर जाता है, जिसको हम उपस्थ और पायु कहते हैं, यानी मलमूत्र के मार्ग, उन सभी कचरे को बाहर निकालने का काम करता है अपान प्राण, और इसको नियुक्त करता है स्वयं मुख्य प्राण। फिर दूसरा प्राण समान प्राण गिनाया गया कि हमारे चक्षु, श्रोत्रे, मुख, नासिका, इनमें रहने वाला प्राण दूसरे समान प्राण की नियुक्ति करता है। और वो कहाँ रहता है? दरअसल वो हमारे अन्न को पचाने के लिए जो उदर वाला भाग है वहाँ पर रहता है। हमारे उदर में एक प्राण है जिसे हम समान प्राण कहते हैं। कौन नियुक्त करता है? मुख्य प्राण। मुख्य प्राण कहाँ रहता है? हमारी इंद्रियों में, विशेषकर ज्ञानेन्द्रियों में। आगे, अगला जो प्राण है वो प्राण कौन सा है जिसकी नियुक्ति करता है? तो कह रहे हैं वो है उदान प्राण। कहाँ रहता है? तो कह रहे हैं पहले नाड़ियों की संख्या गिन लीजिए। अत्र एतद एक शतम नाड़ी नाम, सबसे पहले सौ नाड़ियाँ, नाड़ियों के बाद एक के के द्वासप्तति ही द्वासप्तति ही प्रतिशाखा, बहत्तर बहत्तर प्रतिशाखाएँ हो जाती हैं, सौ की बहत्तर से गुणा कर दीजिए। फिर कह रहे हैं उन बहत्तर की गुणा करने के बाद में नाड़ी सहस्राणी भवती, एक हज़ार से और गुणा कीजिए सबकी। और फिर आसु व्यानः चरती, इनमें व्यान प्राण विचरता है। वो जो मैंने बीच में कहा था कि सौ से गुणा कीजिए, फिर हज़ार से, फिर सौ से, उसमें थोड़ा परिवर्तन कर लीजिए, सौ बहत्तर फिर हज़ार, ऐसे गुणा करनी। इनमें व्यान प्राण विचरता है और इन व्यान प्राणों में एक नाड़ी ऐसी है, अथ एक योहो ऊर्ध्वः उदानः, इनमें से एक प्राण, एक नाड़ी ऐसी है जो ऊपर की ओर जाती है, जिसे सुषुम्ना नाड़ी भी कहा गया है, और उसमें उदान प्राण रहता है, जिसका काम है अंत समय में आत्मा को पुण्य या पाप के अनुसार अपने अपने स्थान में ले जाना, अपने अपने शरीर में ले जाना, यानी आत्मा को उंगली पकड़कर उसके शरीर तक ले जाने का काम उदान प्राण करता है। तो पाँचों के पाँचों प्राण बता दिए। प्राण मुख्य प्राण, अपान जो हमारे मलमूत्र के मार्ग है वहाँ रहता है, व्यान जो कि पूरे शरीर में है, पूरे शरीर में, ये जो नाड़ी की संख्या बताई है ना, इन हर नाड़ी में, इन हर हमारी रक्त वाहिनियों में, हमारी हर कोशिका में, हर स्थान पर व्यान प्राण काम करता है। समान हमारे भोजन को पचाने के लिए उदर वाले भाग में कार्य करता है, और उदान जो कि अंत समय में हमारी आत्मा को एक शरीर से दूसरे शरीर तक ले जाता है, जो कि इन नाड़ियों में से एक नाड़ी जो ऊपर की ओर जाती है उसमें रहता है। अब ये पाँचों के पाँचों प्राणों के बारे में बता दिया। अब कहते हैं श्लोक संख्या नौ, और यदि आपके पास पीडीएफ है तो पृष्ठ संख्या 132।
पृष्ठ संख्या 132 और श्लोक संख्या 9, प्रश्नोपनिषद का तीसरा प्रश्न। कहते हैं तेजो हवा उदानः तस्मात् उपशांत तेजाः। जो उदान प्राण है वो साक्षात अपने आप में तेज है। उदान प्राण वही प्राण जिससे आत्मा एक शरीर को छोड़कर दूसरे शरीर तक जाती है। वो कैसा है? तेजो हवा, यानी यूँ समझिए कि बाहरी संसार जो हमें दिखाई दे रहा है उसमें जो तेज है, जो गर्मी है, वो उदान प्राण नामक समझ लीजिए कि उपशांत तेजा, जो उदान प्राण है वो तेज ही है, तेज ही है अर्थात उसमें साक्षात ऊर्जा है। अरे उदान प्राण के बिना हम जब एक शरीर से दूसरे शरीर तक नहीं जा सकते, उस उदान प्राण के बिना आत्मा अपने कर्मों के अनुसार अपने अगले पुनर्जन्म को प्राप्त नहीं कर सकता। परम-, परमेश्वर ने उदान प्राण को नियुक्त किया है ठीक उसी तरह से जिस तरह से एक गाड़ी में फ्यूल डलवाया जाता है, जिस तरह से एक इंजन को चलने के लिए फ्यूल और फ्यूल के बाद उसमें जो आग जलती है इंजन के भीतर, उसकी आवश्यकता होती है। यदि वो इंजन ना हो तो हम यात्रा नहीं कर पाएँगे। किसी भी गाड़ी में फ्यूल डलता है, आग जलती है, भाप बनती है, तब जाकर के इंजन काम करता है और वो एक स्थान से दूसरे स्थान तक हम यात्रा कर पाते हैं। ठीक इसी प्रकार से जब आत्मा को अपनी यात्रा करनी है एक शरीर से दूसरे शरीर में, तो कैसे संभव होगी? तो कह रहे हैं एक ऊर्जा चाहिए, एक फ्यूल चाहिए, और उस फ्यूल का काम करती है उदान प्राण। तो जैसे संसार में अग्नि है, तेज है, ऐसे ही हमारे पाँच प्राणों में उदान प्राण है। फिर कह रहे हैं पुनर्भवम इंद्रिय ही मनसी संपद्यमान ही। कह रहे हैं पुनर्भवन, जो हमारा पुनर्जन्म होता है, पुनः दोबारा से भवम माने होना, जन्म लेना, पुनर्भवम इंद्रिय ही अर्थात इंद्रियों के द्वारा, इंद्रियों के साथ में ये जो जन्म होगा ये इंद्रियों के साथ होगा, अकेले अकेले नहीं होगा, इंद्रियाँ साथ जाएँगी। पुनर्भवम इंद्रिय ही मनसी संपद्यमान ही, ये इंद्रियाँ क्या करती हैं, मन में जुड़ जाती, मन के साथ लग जाती हैं, और फिर इस पूरे अंतःकरण सहित आत्मा को उदान प्राण ले जाता है। क्यों? क्योंकि उदान प्राण एक ऊर्जा है। इसलिए तो कहा, एक ऊपर वाली पंक्ति की अंतिम वाले शब्द में कहा, इसीलिए तो उपशांत तेजाह, इसलिए जो तेज है अर्थात अग्नि है, वो अग्नि जब समाप्त हो जाए, वो जो अग्नि जब शरीर से निकल जाए, शरीर ठंडा पड़ जाए, जब हमारे शरीर में अकड़न आ जाए, मृत्यु के बाद में यही तो होता है, जब हमारे शरीर से प्राण निकल जाते हैं तो उसकी क्या पहचान होती है? तो एक पहचान होती है कि जी रक्त अब दौड़ेगा नहीं। रक्त नहीं दौड़ेगा मतलब जो व्यान प्राण है वो गया, क्योंकि व्यान प्राण का कार्य है पूरे शरीर में रक्त को प्रवाहित करना। एक और है कि हमारी आँखें देखना बंद कर देती हैं। क्यों? क्योंकि हमारी आँखों में, नाक में, कान में हम सुनना बंद कर देते हैं, मुख्य प्राण रहता है, वो प्राण भी गया। हम जो खाते हैं, पहली बात तो खा ही नहीं पाते, निगल ही नहीं पाते, खा लें तो वो पचेगा नहीं अगर पेट में डाल भी दिया जाए तो, क्योंकि समान प्राण भी निकल गया। फिर हमारे मलमूत्र जो हैं वो मलमूत्र के मार्ग ढीले पड़ जाते हैं, सब क्रियाएँ रुक जाती हैं, क्योंकि अपान प्राण भी चला गया। तो प्राण मुख्य जो इंद्रियों में रहता है वो निकल गया, अपान जो कि नीचे के मार्गों में रहता है वो चला गया, वो क्रियाएँ भी बंद। व्यान जो पूरे शरीर में व्यापक है वो भी निकल जाता है, इसलिए पूरे शरीर में हलचल बंद हो जाती है, रक्त दौड़ना बंद हो जाता है। उदान अर्थात जो तेजस स्वरूप है, उस तेजस स्वरूप के कारण क्या होता है वो बता ही रहे हैं, समान, समान अर्थात भोजन, ये पाचन तंत्र भी बंद हो जाता है। और क्योंकि जो उदान प्राण तेजस स्वरूप है, ऊर्जा स्वरूप है, जैसे ही वो उदान प्राण निकलता है तो हमारा शरीर निस्तेज हो जाता है। कहते हैं ना शरीर ठंडा पड़ रहा है। क्यों ठंडा पड़ रहा है? क्योंकि उदान प्राण काम नहीं कर रहा है। उदान प्राण तेजस स्वरूप है, इसलिए कह रहे हैं उपशांत तेजाह, जिनका तेज, जिनका, जिनके शरीर की ऊर्जा उपशांत हो गई है तो समझ लीजिए उदान प्राण निकल गया है। और उस समय कौन सी क्रिया चलती है? तो कह रहे हैं अगर शरीर ठंडा पड़ गया, ऊर्जा समाप्त हो गई, तो समझ लीजिए कि हमारा मन हमारी इंद्रियों को समेट रहा है, मन को संकेत मिल गया क्योंकि उदान प्राण निकल गया है। जैसे ही उदान प्राण निकलेगा शरीर से, मन को संकेत मिल जाएगा कि भाई अब यहाँ से इंद्रियों को समेटना है। ये ये सारा कार्य क्रम से होता है। अभी हमने हो सकता है कल्पना कर रखी हो कि मृत्यु के समय अचानक से सब कुछ हो जाता है, अचानक से आत्मा या मन आदि सब इंद्रियों को समेट कर तुरंत बाहर निकल जाते हैं। नहीं, तुरंत कुछ नहीं होता, क्रम से होता है। पहले उदान प्राण शरीर से बाहर निकलता है। उदान प्राण जैसे ही शरीर से बाहर निकलता है, मन को पता चलता है अब शरीर छोड़ना है, क्योंकि उदान प्राण चला गया। और वो संकेत है, उदान प्राण जब तक है तब तक समझिए शरीर जीवित है। उदान प्राण गया तो मन सारी इंद्रियों को अपने में समेट लेगा, समेट लेगा, उसके बाद में प्राण आदि जो है वो अपना स्थान छोड़ेंगे।
इसलिए कह रहे हैं दसवें श्लोक में, यत चित्तः तेन एष प्राणम आयति, प्राण तेजसा युक्तः सह आत्मना यथा संकल्पितम लोकम नयति। होता यह है कि यत चित्तः, हमारा जो चित्त है, हमारे चित्त का जो कार्य है हमारी स्मृतियों को संजोना, हमारे चित्त का जो कार्य है संसार को जान करके बुद्धि को दिखा देना, बुद्धि से निर्णय लेकर के आत्मा के लिए कार्य करना, कह रहे हैं वो यत चित्त, वो ऐसा जो हमारा चित्त है वो तेन एष प्राणम आनयत, आ, प्राणम आयाति। उस चित्त के साथ में ये जो हमारी आत्मा है, एष एष आत्मा प्राणम, प्राण शक्ति को, प्राणों को आयाति, आयाति माने अलग अलग स्थानों पर साथ में ले जाता है। मतलब आत्मा स्वयं कैरी नहीं कर सकता, सीधी सी बात है ये। आत्मा अपने प्राणों को स्वयं कैरी नहीं कर सकता, वो उसे एक स्थान तक दूसरे स्थान तक नहीं ले जा सकता, यहाँ से दूसरे शरीर में नहीं ले जा सकता। उसे कुछ साधन चाहिए, वो साधन है हमारा मन। मन कैसे जाए, मन को संकेत कैसे मिले, वो साधन है उसका उदान प्राण। उदान प्राण हमें इंद्रियों सहित, मन सहित एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाता है। तो हर चीज एक दूसरे से जुड़ी हुई है। आत्मा बिना मन, बुद्धि, चित्त, अहंकार या फिर हमारी इंद्रियों के नहीं जाएगा, और ये सारी इंद्रियाँ बिना उदान प्राण के नहीं जाएँगी। इसलिए कह रहे हैं कि हमारा जो चित्त है इसके साथ जो एष यह आत्मा है, ये प्राणम आयाति, प्राणों को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाता है। प्राण तेजसा युक्त, हमारे जो सारे के सारे प्राण हैं वो तेज से, अर्थात उदान प्राण वाले तेज से युक्त हैं, और वो तेज फ्यूल का काम करता है। यानी हमारी सारे के सारे साधनों में अलग-अलग काम सबके बटे हुए हैं कि भैया मन तुम्हारा क्या काम है, तुम्हारा काम है ऐसा कर्मचारी कि जब तक तुम जीवित हो तब तक तो सेवा में रहोगे, और जब कहीं पर जाना हो तो तुम सामान समेटोगे सारा का सारा। ये मन का काम है सामान समेटने का। जाएँगे कैसे? तो भाई उदान प्राण नाम की गाड़ी खड़ी है, उससे जाएँगे आप। इसलिए सह आत्मना यथा संकल्पितम लोकम नयति, कि हमारा जो चित्त है वो चित्त के द्वारा आत्मा यथा संकल्पितम लोकम नयति, वो चित्त आत्मा को यथा संकल्पितम, जहाँ संकल्प किया गया है, जैसे हमारे कर्म हैं, जैसे हमारे लिए जन्म तय हुआ है, जो शरीर हमारे लिए नियुक्त हुआ है, उस शरीर में यथा संकल्पितम लोकम, निर्धारित लोक में नयति, आत्मा को ले जाता है। कौन ले जाता है? प्राण, प्राण से युक्त कौन? चित्त।
तो बिल्कुल स्पष्ट हो गया कि कैसे हमारी आत्मा एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाती है। फिर आगे कहते हैं, यह एवं विद्वान प्राणम वेद। और इस तरह से जो विद्वान प्राणों को जान लेता है, समझ लेता है, नहीं अस्य प्रजाः हीयते, अमृतो भवति तदेशः श्लोकः। जो व्यक्ति प्राण शक्ति को जानने वाला है कि प्राण किस तरह से काम करते हैं, आगे कहते हैं नहीं अस्य प्रजाः हीयते, उसकी प्रजाएँ कभी क्षीण नहीं होती। अच्छा, उसकी प्रजाएँ कभी क्षीण नहीं होती मतलब उसकी परंपरा कैसे चलती रहती है, वंश की परंपरा कैसे चलती है, उसकी प्रजाएँ अर्थात संतति कैसे चलती रहती है, इसके पीछे क्या तर्क है? दरअसल तर्क यह है कि जब हम जान लेते हैं कि प्राण किस तरह से काम कर रहा है, तो हम उन प्राणों को बिल्कुल अच्छे से व्यवस्थित रखते हैं। बिल्कुल अच्छे से व्यवस्थित रखते हैं, यानी कि समान प्राण को जो जिस तरह से उसे काम में लेना है भोजन पचाने के लिए, हम ठीक तरह से भोजन पचाने के लिए काम में लेते हैं। जिस तरह से जब हमें पता है कि उदान प्राण का काम है हमारी आत्मा को मन और इंद्रियों समेत एक शरीर से दूसरे शरीर तक ले जाना, तो हमें पता तो चल ही जाता है। जो व्यक्ति उस उदान प्राण को रोक कर रखता है, रोक कर रखने का मतलब है जो उसे संभाल लेता है, जो उसे स्वस्थ रखता है, ऐसा व्यक्ति असमय नहीं जाता संसार से। हम क्या करते हैं कि हम बाहरी शरीर के लिए तो बहुत काम करते हैं, प्राणों के लिए काम नहीं करते। हमारे यहाँ एक परंपरा है व्यायाम की। आपने देखा होगा प्राचीन काल में कोई भी कहीं पर भी, ठंडे क्षेत्रों को छोड़ दीजिए, ठंडे क्षेत्रों को यदि आप छोड़ दें तो जो सामान्य भारत का हिस्सा है वहाँ पर व्यायाम में बहुत कठोर व्यायाम नहीं किया जाता और करना भी नहीं चाहिए। आयुर्वेद कहता है व्यायाम कब तक करना चाहिए? बोले पसीना आने तक व्यायाम करना चाहिए। जिनको बॉडी बिल्डिंग करनी है, जिन लोगों को इसी शरीर को ही दिखाना है केवल, उन लोगों की बात छोड़ दीजिए। आजकल तो शरीर में सिक्स पैक का बड़ा प्रचलन हो गया है, जो लड़कियाँ भी हैं वो भी इसमें बढ़ चढ़ करके हिस्सा ले रही हैं, लेकिन इसका हमारे स्वास्थ्य से कोई लेना देना नहीं है। और अगर लेना देना होता तो जितने भी बॉलीवुड के सेलिब्रिटी हैं, जितने भी नायक और नायिकाएँ हैं, अभिनेता और अभिनेत्रियाँ हैं, वो सब असमय नहीं मरते। कोई भी व्यक्ति एक आध को छोड़ दीजिए अपनी पूरी आयु नहीं बिता रहा।
अधिकतर कैंसर से पीड़ित हो रहे हैं। कोई उस कैंसर से पीड़ित नहीं हो रहा है तो दूसरी बीमारियों से पीड़ित हो रहे हैं। जिस जिस व्यक्ति ने व्यायाम को इस रूप में किया है कि केवल शारीरिक प्रदर्शन करना है, वो व्यक्ति असमय जा रहे हैं। और ये आपने सदैव देखा होगा, क्योंकि भारत की जो प्रकृति है, उस प्रकृति में कठोर व्यायाम हमारे लिए, कठोर व्यायाम का मतलब है ऐसा व्यायाम जो केवल शरीर की बाहरी बनावट के लिए किया जाता हो, जैसे वेट लिफ्टिंग करना, जैसे जो जिम में बड़ी बड़ी मशीनें होती हैं उन मशीनों से अपने व्यायाम को करना नहीं। हमारे यहाँ व्यायाम की अच्छी परंपरा क्या है कि जिसमें शरीर अधिक से अधिक सक्रिय हो। आप बैठ करके वेट लिफ्टिंग कर रहे हैं, पूरा शरीर शांत पड़ा है, एक हिस्से में प्राण काम कर रहे हैं, एक हिस्से में प्राण काम कर रहे हैं तो एक हिस्से के प्राण तो ठीक है, बाकी के प्राण डिस्टर्ब हो जाते हैं। तो सबसे सही तरीका व्यायाम करने का है कि जिसमें हमारा संपूर्ण शरीर बलिष्ठ बनता हो, और वो भी भीतर से बलिष्ठ बनता हो, बाहर से नहीं। और उसके लिए हमारे यहाँ क्या करते थे, उसके लिए आसन किया करते थे, उसके लिए प्राणायाम होता था, उसके लिए सूर्य नमस्कार होता था। तो ये सारे के सारे क्या करते थे, प्राणों को बलिष्ठ बनाते थे। बाहरी शरीर को तो बलिष्ठ बनाते ही थे, प्राणों को बलिष्ठ बनाते थे। कि हम सूर्य नमस्कार कर रहे हैं तो पूरे शरीर का व्यायाम हो रहा है, फिर बैठ करके आसन कर रहे हैं, स्ट्रेचिंग बोलते हैं जिसको, तो उसमें भी हमारे प्राण बलिष्ठ बनते हैं, श्वासों को रोकते हैं, बाहर निकालते हैं, भीतर भरते हैं। और इसी प्रकार से हमारे पूरे शरीर में जो व्यान प्राण फैला हुआ है, उस पूरे व्यान प्राण की एक्सरसाइज होती है। होती तो एक्सरसाइज शरीर की, लेकिन वो शरीर में रहता तो प्राण ही है ना, काम तो प्राण ही करता है। तो उस प्राण को भी काम करने के लिए अनुकूल परिस्थिति मिलती है। ऐसे ही जब हम प्राणायाम करते हैं, श्वास को रोकते हैं, तो ये प्राणों को बल मिलने का मतलब है प्राण जिन कोशिकाओं में है वो कोशिकाएँ बलिष्ठ बनना। ये व्यायाम का सबसे अच्छा तरीका है। इसलिए कह रहे हैं कि जो भी व्यक्ति प्राणों को जान लेता है और उसका उपयोग लेना सीख जाता है। अभी हम उपयोग लेना सीखे नहीं है, अभी हमें ये योग्यता नहीं आई है कि हम प्राणों को समझ ले। अभी हम केवल बाहरी शरीर पर रंग रोगन कर, करने में लगे हुए हैं। इसलिए अगर हमें बीमारियों से बचना है, विशेषकर वो बीमारियाँ जो आजकल अधिक बढ़ रही हैं, कैंसर जैसी बीमारी। अब सोचिए कैंसर जैसी बीमारी कैसे पनप जाती है? ऐसे पनप जाती है कि हमारे शरीर की कोशिकाएँ मर रही हैं, मर रही हैं तो शरीर में कचरा पैदा हो रहा है, वो कचरा ही धीरे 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 नासूर बन जाता है अंदर। यानी बाहर जो हमारे फुंसी फोड़े हैं, बाहर जो हमारे घाव है, वही घाव यदि कहीं अंदर हो जाए तो वो कैंसर होता है। अब सोचिए ये घाव अंदर होता कैसे? क्योंकि अंदर इंफेक्शन होता है। अंदर इंफेक्शन कैसे होता है? यानी हमारी जो कोशिकाएँ हैं वो धीरे धीरे मरने लगती। उनको ठीक करने के लिए, उनके रोग को निकालने के लिए हमें संपूर्ण शरीर का व्यायाम करना है।
संपूर्ण शरीर का व्यायाम कैसे होगा? तो वो प्राणायाम करने से होगा, वो आसन करने से होगा। जो भी व्यक्ति इन प्राणों को जान लेता है, समझ लेता है, वो व्यक्ति कह रहे हैं उसकी प्रजा कभी न हीयते, उसकी प्रजाएँ कभी नष्ट नहीं होती। यानी वो व्यक्ति पूरा जीवन अच्छे से बिता करके जाता है। एक इसका और अर्थ है। अर्थ यह है कि आजकल एक नई समस्या जन्म ले रही है। वो समस्या है संतानहीनता की समस्या। चाहे वो पुरुष हो चाहे स्त्री हो, लगभग लगभग आप यूँ मान लीजिए पचास प्रतिशत इस समय माता पिता, पचास प्रतिशत, आप आप डेटा जाकर के देखिएगा, संतान के लिए डॉक्टर के संपर्क में है। क्यों? जे संतान हो नहीं रही है। क्या हो गया भाई हमारे शरीर में ऐसा? हमारे आंकड़े भी बता रहे हैं कि जो शरीर है ना मनुष्य का, वो धीरे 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 ऐसी स्थिति में जा रहा है कि उसमें संतान उत्पन्न करने की क्षमता कम होती जा रही है। मैंने पिछले दिनों ही आंकड़े पढ़े थे ये कि आज से लगभग सौ साल पहले का जो पुरुष था, उसमें जो बेसिक हार्मोन्स वो बहुत बलिष्ठ थे, जिसको हम संस्कृत भाषा में पौरुष कहते हैं। यानी संतान को जन्म देने के लिए जो टेस्टोस्टेरोन होता है उसकी मात्रा शरीर में बहुत अधिक थी। लेकिन आज जब सौ वर्ष बाद हम मनुष्य के शरीर, विशेषकर पुरुष के शरीर, पुरुष के शरीर की जिस समय हम जाँच पड़ताल करते हैं तो हम पाते हैं कि जिसके कारण संतान उत्पन्न होती है, टेस्टोस्टेरोन जैसे और हार्मोन, वो मनुष्य में विशेषकर पुरुष में कम होते चले जा रहे हैं। सवाल ये क्यों ऐसा हो क्या रहा है कि हम संतानोत्पत्ति के अयोग्य होते जा रहे हैं, धीरे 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 क्षीण हो रहे हैं हम। वो इसलिए क्योंकि हमारे जीवन की शैली बदल चुकी है, हमारी प्राण शक्ति कमजोर पड़ रही है। हमें क्या लगता है कि हमारे हर काम हमारी इच्छा से चल रहे हैं? नहीं, परमेश्वर ने प्राणों को नियुक्त किया हुआ है। यदि समान प्राण कार्य नहीं करेगा अच्छे से तो भोजन नहीं पचेगा। यदि व्यान प्राण अच्छे से काम नहीं करेगा तो हमारे शरीर की एक एक कोशिका तक ऊर्जा की सप्लाई नहीं होगी। अगर हमारा उदान अपान प्राण काम नहीं करेगा तो हमारे शरीर से कचरा बाहर नहीं निकलेगा, हमारा भोजन नहीं पचेगा तो रस नहीं बनेंगे। वो रस अगर बन भी गए और व्यान प्राण ने काम नहीं किया, वो पूरे शरीर तक नहीं जाएँगे। वो पूरे शरीर तक पहुँच भी गए तो शरीर में कचरा इकट्ठा हो रहा है, अपान प्राण काम नहीं करेगा, वो कचरा बाहर नहीं निकलेगा। ये सारे काम होंगे कैसे?
प्राण शक्ति बलिष्ठ करने से। और इसी के कारण, क्योंकि क्रियाएँ अच्छे से नहीं चल रही हैं, इसलिए हमारे शरीर के हार्मोन्स लगातार कम होते जा रहे हैं। वैज्ञानिक चिंतित हैं इस बात से कि हो सकता है आने वाले 200 250 वर्ष बाद में क्या मनुष्य इस योग्य रहेगा कि वो संतान को उत्पन्न कर पाए, या हमें मशीनों से संतानों को जन्म देना पड़ेगा। ये बड़ी चिंता का विषय बना हुआ है। इसलिए कहते हैं कि प्राण शक्ति को संभालना, उसे बलिष्ठ बनाए रखना बहुत आवश्यक है। जो व्यक्ति प्राण शक्ति को संभाल लेता है, नहीं अस्य प्रजा हीयते, उसकी प्रजाएँ कभी समाप्त नहीं होती, उसकी प्रजाओं पर कोई आपत्ति नहीं आती। और ये प्रजा जो मैंने अभी बताया, संतान उत्पन्न करने की क्षमता प्राणों से आती है। इसलिए भारत में जो व्यायाम करने की सही शैली है वो है पूरे शरीर का व्यायाम। भारत में व्यायाम करने की जो शैली है उसकी सही तरीका है प्राणायाम। मशीनों से व्यायाम कभी नहीं करना चाहिए, नहीं तो हम इन रोगों से पीड़ित होते रहेंगे। आगे कह रहे हैं, उत्पत्तिम आयतिम स्थानम विभुत्वम च एव पंचधा अध्यात्मम चैव प्राणस्य विज्ञाय अमृतम अश्नुते विज्ञाय अमृतम अश्नुते इति। कह रहे हैं उत्पत्तिम आयतिम स्थानम विभुत्वम, उत्पत्ति, आयति, स्थान, विभुत्व, और कह रहे हैं और पंचधा। पंचधा मतलब पाँच तरह से प्राण को बांटना। किसने किया है ये? हमारे शरीर में मन के माध्यम से मुख्य प्राण को पाँच भागों में बांट दिया गया है। ध्यान दीजिए, अलग-अलग कार्यों की दृष्टि से, क्योंकि हमारे शरीर के पाँच काम हैं और इसलिए पाँच कामों के अनुसार प्राण को पाँच भागों में बांटा गया है। किसने बांटा? बोले मन के माध्यम से बांटा गया। कैसे, क्या-क्या कार्य हैं, तो आइए कार्य गिन लेते हैं। कह रहे हैं उत्पत्तिम, सबसे पहले उत्पत्ति के लिए। फिर कह रहे हैं आयतिम, आयति माने आने जाने के लिए। फिर कह रहे हैं स्थानम, स्थिर रहने के लिए। फिर कह रहे हैं विभुत्वम, पूरे शरीर में व्यापक रहने के लिए। इस तरह से शरीर को में प्राण को पाँच भागों में बांट दिया गया। और फिर कह रहे हैं अंत में अथ अध्यात्मम, आध्यात्मिक दृष्टि से अध्यात्म के लिए ये प्राण की पाँच अलग-अलग अवस्थाएँ हैं। अब इनको समझिए कैसे हैं। सबसे पहले कहा उत्पत्तिम, उत्पत्ति, उत्पत्ति अर्थात जन्म। ये उत्पत्ति और जन्म एक प्राण का काम है। फिर कह रहे हैं आयतिम, आयति माने शरीर में आना, ये प्राण का दूसरा काम है। फिर कह रहे हैं स्थानम, शरीर में स्थिर रहना, ये तीसरा काम है। फिर कह रहे हैं विभुत्वम, पूरे शरीर में विभु व्यापक होकर के रहना, ये चौथा काम है। और कह रहे हैं अध्यात्मम, शरीर में जो आत्म संबंधी कार्य उनको करना, ये है पांचवा काम। तो पांच काम हो गए। पांच कामों में सबसे पहला काम है उत्पत्ति। ये उत्पत्ति किस विभाग को दी जाती है, किस विभाग को सौंपी जाती है? तो सबसे पहला विभाग आता है प्राण। प्राण को यह कार्य सौंपा जाता है कि भाई तुम मुख्य प्राण हो, तुम्हारा काम है उत्पत्ति को संभालना, क्योंकि काम है अपने शरीर का एक काम है, तो उसके लिए पांच प्राण चाहिए। पहला प्राण जो प्राण है वो है मुख्य प्राण ही नाम दिया गया। फिर दूसरा कार्य है स्थानम। स्थानम शरीर में ठहरे रहना। कैसे ठहरे रहेंगे? बोले उस काम को दिया है समान प्राण को। समान प्राण का काम है भोजन पचाना, लगातार सप्लाई करना। सप्लाई करना यानी कि टिके रहना, मरना नहीं, शरीर को जीवित रखना, सप्लाई का काम लगातार करते रहना ऊर्जा की, ये काम है समान प्राण का, भोजन को पचाओ। फिर तीसरा काम विभुत्वम, पूरे शरीर में व्यापकता बनाए रखना। ऐसा ना हो कि हम केवल यहां ही नियंत्रण रख पाए। अब आत्मा को तो पूरे शरीर को चलाना है ना मन के माध्यम से, तो हमें अपने पैर पर भी नियंत्रण रखना है, हमें अपने हाथ पर भी नियंत्रण रखना है, हमारी आंखों पर भी हमारा नियंत्रण होना चाहिए। तो विभुत्व चाहिए, व्यापकता शरीर में चाहिए। तो वो व्यापकता कैसे होगी? तो कह रहे हैं विभुत्व के लिए, उसके लिए किस प्राण को नियुक्त किया गया? तो उसके लिए व्यान प्राण को नियुक्त किया गया। तो मुख्य प्राण उत्पत्ति के लिए नियुक्त हो गया, समान प्राण वो हमारे शरीर में स्थिरता बनाए रखने के लिए नियुक्त हो गया, उसके बाद व्यान प्राण व्यापकता के लिए नियुक्त हो गया। फिर कह रहे हैं आगे जाकर के, हाँ आयतिम, आयति माने शरीर में आना जाना, शरीर में आने जाने के लिए तो कह रहे हैं वो उसके लिए नहीं, शरीर में आने जाने मतलब आयति का यहां अर्थ है कचरे को लाना ले जाना, या दोनों अर्थ हो सकते हैं, शरीर में आना जाना। अगर शरीर में आना जाना ये अर्थ हम लेते हैं तो इसके लिए उदान प्राण को नियुक्त किया गया है कि भाई तुम शरीर में इस प्राण के माध्यम से आओगे और जब जाओगे तो इस प्राण के माध्यम से जाओगे। तो ये है उदान प्राण, आयति, आने जाने का काम। और अंत में कह रहे हैं अथ अध्यात्मम च एव प्राणस्य विज्ञाय अमृतम अश्नुते। अब अध्यात्म के लिए, अध्यात्म के लिए अर्थात आत्मा को सुखी रखने के लिए। आत्मा सुखी कब रहती है? भर्गह होकर के। भर्गह अर्थात शुद्धता से, और वो शुद्धता का काम शरीर में दिया गया है अपान प्राण को। तो इस तरह से अलग अलग प्राणों को बांटा गया है, क्योंकि पाँच काम शरीर में होने हैं तो पाँच प्राण शरीर में अलग अलग काम करेंगे। और इस तरह से जो भी व्यक्ति एवं प्राणस्य विज्ञाय अमृतम अश्नुते, इस प्रकार प्राणों के अलग अलग कामों को जान करके अमृत को प्राप्त हो जाता है, अर्थात अमरता या मोक्ष तक पहुँच जाता है। विज्ञाय अमृतम अश्नुते इति, इसे ही जान करके अमृत तक पहुँचते हैं। पिछले दिनों आप में से ही कईयों के प्रश्न आए कि मृत्यु के बाद क्या होता है, क्या इसकी कोई स्पष्ट निर्देश कहीं पर लिखे हैं? तो यहाँ से शरीर से निकलने के बाद क्या होता है ये तो यहाँ पर नहीं लिखा है इस तीसरे प्रश्न के उत्तर में, लेकिन ये अवश्य लिखा है कि जब मृत्यु होती है तो प्राण किस तरह से काम करते हैं, कि उदान प्राण जाता है तो फिर मन कहता है सारा समेट लो, वो पूरी इंद्रियों को समेटता है और फिर प्राणों सहित मन आत्मा को लेकर के यहाँ से बाहर निकल जाता है। ये पूरी की पूरी प्रक्रिया है और यहाँ पर आकर के ये तीसरा प्रश्न भी समाप्त हो जाता है। अब इसके बाद में चौथा प्रश्न प्रारंभ होगा जो सौर्यायणी गार्ग्य पूछेगा, अर्थात सौर्य का पुत्र और गर्ग गोत्र में गोत्र में उत्पन्न हुआ गार्ग्य अपना प्रश्न पूछेगा आचार्य पिप्पलाद से, और उसका प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण है जो कि है भगवन एतस्मिन् पुरुषे कानी स्वपंती कानी अस्मिन् जागृति कतर एष देवः स्वप्नान् पश्यति कस्य एतत् सुखं भवति कस्मिन् सर्वे संप्रतिष्ठाः भवन्ति इति। ये वो प्रश्न है जो आपके मन में प्रतिदिन आते हैं, आप पूछते भी हैं। कौन से प्रश्न? कहते हैं कि जब हम सोते हैं तो कौन सोता है? हम सोते हैं क्या? भाई हम सो रहे हैं, मन सो रहा है, इंद्रियाँ सो रही हैं, आत्मा सो रही है, कौन सोता है जब हम सो रहे होते हैं? किसको माना जाए, कौन सो गया? हम नींद में हैं, आत्मा सोती है, मन सोता है या इंद्रियाँ सोती है? फिर क्या है, जब हम जाग रहे होते हैं तो मन जाग रहा होता है, इंद्रियाँ जाग रही होती है या आत्मा जाग रही होती है? फिर कह रहे हैं कि जब हम स्वप्न देखते हैं तो स्वप्न कौन देखता है? आत्मा देखती है, मन देखता है, इंद्रियाँ देखती है। जब सुख मिलता है तो आत्मा को मिलता है, मन को मिलता है, इंद्रियों को मिलता है, किसको मिलता है? और किसके कारण से सब कुछ टिका हुआ है? ये प्रश्न है सौर्यायणी गार्ग्य के। इन प्रश्नों पर हम कल चर्चा करेंगे, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है और मैं प्रयास करूँगा कि बिल्कुल स्पष्टतया एकदम क्रिस्टल क्लियर आपको ये पूरा प्रकरण समझ में आए। जब यद्यपि प्राणों का प्रकरण भी मैं अपेक्षा करता हूं आपको अच्छे से समझ में आया होगा। आपने बहुत अच्छे से सुना, बहुत बहुत धन्यवाद।